हेलो दोस्तों, मैं हूं John Wesley. मैं पास्टर हूं क्राइस्ट वर्शिप सेंटर में और John Wesley International Ministries में। इन दिनों में बहुत से जवानों के मन में बाइबल के बारे में सवाल हैं, जैसे बाइबल क्या है और हम कैसे विश्वास करें कि ये सर्वशक्तिमान परमेश्वर की प्रेरणा से लिखी गई है। हमें बाइबल क्यों पढ़नी चाहिए और किसने बाइबल लिखी? इस पर कोई बहस नहीं और ना ही कोई सवाल है। सभी को सहमत होना चाहिए कि बाइबल तो जीवित परमेश्वर का वचन है और ये पूरे समय की सबसे प्रभावी किताब है। शायद कुछ लोगों के मन में बाइबल के बारे में सवाल हो, जैसे कि बाइबल कब लिखी गई और किसने बाइबल लिखी और ये कैसे आधारित रहने योग्य है इतिहास की किताब के रूप में। इस छोटे वीडियो में मैं इस सवाल का जवाब देना चाहता हूं, बाइबल किसने लिखी? इस पृथ्वी पर आप चाहे अपने हाथ में कोई भी किताब ले ले तो उसका कोई न कोई लेखक जरूर है। किताब में निश्चय एक संदेश होता है, चाहे वो अच्छा हो या बुरा हो। अगर बाइबल परमेश्वर का सच्चा वचन है तो इसे किसने लिखा है? ऐसे दिखाई देता है कि लोगों ने और भविष्यवक्ताओं ने बाइबल लिखी, लेकिन सच्चाई ये है कि जिसने आकाश और पृथ्वी की रचना की है और उसने जिसने बनाया सब कुछ जो दृश्य है और अदृश्य है, उसने ये पवित्र किताब लिखी है। बाइबल ये केवल एक किताब ही नहीं है, लेकिन ये सर्वशक्तिमान परमेश्वर का मन है। ये बात कहना बिल्कुल सही होगा कि परमेश्वर इस किताब के लेखक हैं। बाइबल दूसरा तीमुथियुस 3:16 में इस तरह से कहती है, संपूर्ण पवित्र शास्त्र परमेश्वर की प्रेरणा से रचा गया है। प्रेरणा के लिए जो ग्रीक शब्द उपयोग किया गया है वो है थियोनियोस्टोस। इस शब्द में थियोस मतलब परमेश्वर और नियो यानी श्वास। हम परमेश्वर की श्वास देख सकते हैं हर एक किताब में, हर एक अध्याय में और बाइबल के हर एक वचनों में। केवल इतना ही नहीं, अगर हम ध्यान से बाइबल पढ़ते हैं तो हम पाते हैं कि यहोवा यूं कहता है, ऐसे बहुत से वचनों में लिखा है। बाइबल स्वयं के बारे में बताती है कि ये सर्वशक्तिमान परमेश्वर का वचन है। कुछ भी हो, ये कहना कि परमेश्वर ने बाइबल लिखी, इसका ये अर्थ नहीं कि उसने अपने हाथों से पेन उठाया और कुछ कागज उठाए और फिर शारीरिक रूप में खुद उसे लिखा। वचनों को लिखने का उसका जो काम, ये शारीरिक क्रिया नहीं थी उसकी ओर से, जबकि परमेश्वर का लेखक होना ये दिखाता है उसने दी हुई प्रेरणा की क्रिया से, जैसे मनुष्य लेखक भविष्यवक्ताओं ने जो परमेश्वर ने उनसे कहा वही लिखा। दूसरा पतरस अध्याय 1 वचन 21 कहता है, पतरस प्रेरणा की क्रिया को इस तरह से बताता है, भविष्यवक्ता यानी प्रभु के लोगों ने भक्तजन पवित्र आत्मा के द्वारा उभारे जाकर परमेश्वर की ओर से बोलते थे।
ये कहना बिल्कुल सही होगा, परमेश्वर के द्वारा प्रेरित होकर लोगों ने परमेश्वर के साथ मिलकर इसे लिखा। वचन प्रेरणा से लिखा गया, इसका सिद्धांत अवश्य ही हमें सिखाता है कि परमेश्वर ने मनुष्य लेखक को प्रोत्साहित किया, जैसे मूसा, दाऊद, दानियल, यशायाह और सभी भविष्यवक्ताओं को, ताकि उनका लिखने का जो तरीका है वो बना रहे, लेकिन इसका अंतिम परिणाम वो निकले जो परमेश्वर चाहते थे। बाइबल केवल मनुष्य की किताब से बहुत बढ़कर है। ये परमेश्वर का आधिकारिक लिखा हुआ वचन है। इस किताब के द्वारा प्रभु बोलते हैं, मार्गदर्शन करते हैं, दिखाते हैं हमारे जीवन के हर एक कदम में। इस किताब में परमेश्वर ने प्रकट किया वो कौन है और पुनर्गठन के काम में उन्होंने कैसे काम किया और मनुष्य जाति का उद्धार किस तरह से हुआ। यीशु मसीह कलवरी के क्रूस पर मर गए और तीसरे दिन फिर से जी उठे। यही तो बाइबल की सबसे प्राथमिक ऐसी शिक्षा है जो आपको अनंत जीवन और उद्धार देती है। दोस्तों, विश्वास कीजिए, बाइबल तो परमेश्वर का मजबूत प्रकाशन है और अंतिम प्रकाशन है। ये आपको जानकारी देती है उद्धार की, छुटकारे की और अनंत जीवन की। अगर आप सच में आशीष पाकर सच्चाई जानना चाहते हैं तो प्रतिदिन आप बाइबल पढ़िए, बाइबल का अनुकरण कीजिए, इसे पसंद कीजिए और आप जिन परिस्थितियों से जा रहे हैं उसके बारे में बाइबल क्या कहती है उसे समझ लीजिए। अंत में ये जानना बहुत ही दिलचस्प है कि परमेश्वर ने अपना संदेश अपने लोगों के द्वारा संसार तक पहुंचाया, जो कि प्रेम, आशा और अनंत काल का संदेश है। यानी इस सवाल का कि बाइबल किसने लिखी, इसका जवाब है सर्वशक्तिमान परमेश्वर, जिसने आकाश और पृथ्वी बनाई, उसने बाइबल लिखी और उपहार के रूप में दुनिया को दी। अमेरिका के 16वें राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने एक बार इस तरह से कहा, बाइबल सबसे बड़ा उपहार है जो परमेश्वर ने मनुष्य जाति को दिया है। बाइबल पढ़िए और आशीष पाइए। प्रभु आशीष।
Man of God John Wesley is a chosen vessel of God, impacting millions of people across the globe with the gospel of Jesus Christ. He conducts large crusades in India and other parts of this world, in which the Holy Spirit God is moving powerfully and touching many hearts and families. At a very young age, he traveled to over 65 countries to teach biblical facts and life-changing messages. He is pastoring Christ Worship Center, where 10,000 people worship the Lord every Sunday and are being nurtured in the Word of God. John Wesley Foundation, Pastors League of India, Bible Wonders Media Ministries, Christian Doctors Association, Christian Couples Club, Young Holy Team, Christian Employees and Businessmen Fellowship, Shekinah Publications are the various wings of John Wesley International Ministries.